हेलो गाइस, मैं विनोद फिर हाजिर एक नए टॉपिक के साथ। अगर आप अपनी गर्लफ्रेंड से शादी करते हैं तो वो आपके लिए बेस्ट लड़की होगी, लेकिन अगर माँ बाप आपके लिए ढूंढ के ला रहे हैं, जो भगवान ने आपके लिए बनाई है, वो आपके लिए यूनिक लड़की होगी। याद रखिएगा, जो भगवान रिश्ता बनाते हैं वो सबसे अच्छा रिश्ता होता है। अपने माँ बाप को देखिए ना, क्या उनके बीच झगड़े नहीं हुए? लेकिन आज तक वो साथ हैं। आजकल देखिए इंग्लिश कल्चर आ गया, क्या कल्चर हो गया है समझ में नहीं आता। प्यार और छुआड़ा ना जिंदगी में एक साल ही चलते हैं, एक साल में ही खराब हो जाते हैं। ये इंग्लिश कल्चर है। और हमारी भारतीय संस्कृति, इस पर हमें गर्व है, अहंकार है, गुरूर है कि ये गुड़िया भी जब दुकान में गुड़िया खरीदने जाती है, छोटी सी बच्ची, वो भी गुड़िया के लिए दुपट्टा साथ लेती है। एक दूसरे से वादा करते हैं हम जिंदगी भर साथ निभाएंगे, लेकिन कोई किसी का साथ नहीं निभाता। लोग अर्थी व जनाजा भी दो कदम लेके जाते हैं ना, तो कंधे बदल बदल कर लेके जाते हैं, जबकि पता होता है कि ये आखिरी कदम साथ हैं। लोग यहाँ अर्थी व जनाजे भी कदम बदल बदल के ले जा रहे हैं और लोग वादे करते हैं कि हम जिंदगी भर साथ निभाएंगे। आज मैं सभी लड़का लड़कियों से कहना चाहूँगी कि लाखों रुपए की कोई कीमत नहीं उस एक रुपए के सामने जो स्कूल जाते वक्त माँ दिया करती थी। गौर से देखा करो अपनी माँ बाप की आंखों में, ये वो आईने होते हैं जिनमें बच्चे कभी बूढ़े नहीं होते। अगर आपसे कोई गलती हो गई है, आपकी कोई बुराई कर रहा है, तो सह स्वीकार करो। जिस दिन आपके अंदर अपनी गलती स्वीकारने का, अपनी बुराई सुनने का साहस आ गया, उस दिन समझ लो कि आपने सफलता की पहली सीढ़ी पार कर ली। लोहा जो होता है ना, उसे कोई तोड़ नहीं सकता, लेकिन उसके अंदर जो लगी जंग है वो धीरे धीरे उसे दीमक की तरह खा जाती है। अपने अंदर कभी अहंकार को मत आने दीजिएगा। लोग कहते हैं अहंकार सबसे बुरी चीज है, लेकिन इससे भी बुरी चीज है गुस्सा। गुस्सा सबसे खराब है। जब तक आपको गुस्सा नहीं आएगा, अहंकार आ ही नहीं सकता। गुस्सा एक जड़ है और उसके ऊपर पनपने वाला पेड़ है अहंकार। अगर आपको गुस्सा नहीं आ रहा और आप नॉर्मल किसी से बोलिए कि तेरी औकात ही क्या है, बिल्कुल भी उसमें अहंकार दिखाई नहीं देगा। लेकिन अगर आपको गुस्सा आ रहा है और उस टाइम आपने ये बात बोली कि तेरी औकात ही क्या है, तो उसमें ये दोनों चीज़ें आ जाती हैं। गुस्सा जिस दिन आया उस दिन से आपकी बर्बादी शुरू हो गई, उस दिन आप बर्बाद हो गए। देखिए, किसी भी आदमी को अगर बर्बाद करना है ना, तो सबसे पहले उसको गुस्सा दिलाना। तो दोस्तों, ज़िंदगी में सबकी समस्याएं अलग-अलग होती हैं। आप किसी की समस्याओं से सीख सकते हैं, किसी के तरीकों से सीख सकते हैं, लेकिन उसकी सफलता को आप नहीं ले सकते। उस जो उसमें साहस है, जो करने का जज्बा है, उसको आप खुद नहीं ले सकते। हिम्मत बनाए रखिए कि हमें भी सफलता पाना है। ये ज़िंदगी की रेस है ना दोस्तों, ये बड़ी अजीब सी रेस है। इसमें अगर आप तेज़ दौड़ने की कोशिश करोगे तो अपने पीछे छूट जाएंगे, और अगर आप धीरे-धीरे दौड़ोगे तो अपने ही आप से आगे निकल जाएंगे। तो ज़िंदगी की रफ्तार इतनी रखिएगा कि चाहे भले ही कोई दुश्मन आगे निकल जाए, लेकिन कोई आपका अपना पीछे ना छूटे।
तो दोस्तों, अपनी ज़िंदगी में हौसला बनाए रखें। आज के लिए इतना ही। मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।